बाडगंगा थाना शेत्र में बैटरी बनाने वाली फैक्टरी में भीशन आग लग दी जिसमें लाखो रुपे का माल जलकर ठाक हो गया है मौके पर बहुची फायर की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काम उपाया बताया जा रहा है कि ये आग शौट सर्किट से लगी थी फैक्टरी में बाडगंगा थाना शेत्र के सावे रोड पर इस्तितर इंडस्ट्रियल एरिये में मंगलवार रात बैटरी बनाने वाली जैन बैटरी ग्लोबल प्राइवेट लिमिटेड में आग लग गई आग ने देखते ही देखते भीशन रूप ले लिया फैक्टरी में आग देखकर लोगों ने इसकी सूचना फायर टीम को दी जिसके बाद मौके पर फायर की टीम ने काफी मश्रकत के बाद आग पर काबू पाया आग की इस घटना में लाख रूपे के नुकसान होने की बात सामने आई है आग पानी जो है वह चार बार तो है टेंकर खतम हो गए टेंकर नहीं थे यह नहीं है इसलिए बार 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 बहुत देर हो गई आग बदला नुकसान तो ज्यादा हो गया है अब देख सकते हो पूरे टोडल लगे हुए पुरा फायर फडिकेट भी लेट आया सब उससे कंडोल नहीं हुआ और पिस्कों फटापपड करा पूरे फायर के पिए प्रक्षाइब के पीछा जैन फैक्ट्वी है बेटरी बना बनाओं लगी ए तक विफ्टा जो गहीए कि सावेर भी आई है सावेर रोड स्पाय स्टेशन की और एक लक्षमिना करके एक मोधी तेवे लगी चाह पांच गाड़ियां इखटी होई है और इसको कंटीनिस मतलगा है की बुदारे प्लास्टिक है इसलिए कारण से मतलगा को दिक करता दो हां यह तो मतलगा है कि वरिष ऐसमित झाली है की तो मतलगा है की बुदारे प्लास्टिक